आज मैं आपके साथ स्प्राउट से बनने वाला बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता शेयर कर रही हूँ, जिसे हम मात्र दो चम्मच ऑयल में बनाकर तैयार करेंगे। ये नाश्ता बनाने के लिए आपको चाहिए अंकुरित मूंग दाल और पोहा। तो मैंने दोनों ही चीज़ें आधा आधा कप लिए हैं। मैंने जो हरी साबुत मूंग होती है उसे रात भर पानी में भिगो दिया था और सुबह एक कॉटन के कपड़े में बांध कर इसे लटका दिया। तो पूरे दिन और पूरी रात में ये स्प्राउट्स निकल कर तैयार हो चुके हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको लेना है एक बाउल और इसमें आपको ये पोहा डाल देना है और पोहा को बहुत ही अच्छी तरीके से धो लेना है ताकि से इसमें जो इम्प्योरिटीज़ हैं वो निकल जाएँ। स्प्राउट्स आप चाहें तो मार्केट से भी ले सकते हैं, लेकिन घर पर ही आसानी से तैयार हो जाते हैं। स्प्राउट्स प्रोटीन और विटामिन से भरपूर होते हैं, तो बच्चों को आप ये ज़रूर खिलाएँ। ये देखिए पानी काफ़ी गंदा हो गया है, इसे फेंक देंगे और दो से तीन बार इस पोहा को और हम धोकर साफ़ कर लेंगे। तो पोहा को मैंने अच्छी तरीके से धोकर साफ़ कर लिया है, इसे साइड में रख देते हैं और अब चलते हैं अगले प्रोसेस की ओर। तो गैस पर मैंने एक पैन रखा है, इसमें हम दो चम्मच ऑयल डालेंगे और ऑयल को आप गर्म होने दें, ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है, बस दो चम्मच ऑयल काफ़ी होगा। जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें आधा चम्मच राई डाल दें। गैस का फ्लेम मीडियम रखा है मैंने, आधा चम्मच इसमें जीरा डाल दिया है, एक चौथाई चम्मच इसमें हींग जा रहा है और साथ ही हम इसमें डाल देंगे आठ दस कड़ी पत्ते और अब सारी चीज़ों को हम मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। तो यहाँ पर ये जो राई है तड़कने लगा है, तो तड़कता है तो अब ये उछट कर ऊपर की तरफ आता है, तो मैं इसे कवर कर देती हूँ ताकि से इससे जलने का डर ना रहे। और अब यहाँ पर ये राई जीरा सब कुछ तड़क के तैयार हो चुका है, तो मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ प्याज। एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक कट करके डाला है। इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते तो बिना प्याज के भी ये नाश्ता आप तैयार कर सकते हैं। अब इसमें जा रहा है आधा चम्मच अदरक। अदरक को मैंने घिस के डाला है। साथ ही हम इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, टू टेबल स्पून इसमें जा रहा है बारीक कटा हुआ टमाटर। अब इसमें जा रही है एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अगर आप इस नाश्ता को बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप चाहें तो हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं। सारी सब्जियों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है आपको। और अब आपको इसमें डालने हैं स्प्राउट्स। तो जो हमने मूंग अंकुरित करके तैयार किए हुए हैं वो हम इसमें डाल देते हैं। तो ये हम मूंग डाल देते हैं और अब इन्हें बहुत ही अच्छे तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। अब हमें इसमें कुछ मसाले ऐड करने हैं ताकि से जो नाश्ता है बहुत ही टेस्टी बने। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर, तीन चौथाई चम्मच इसमें जा रहा है धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। सारे मसाले को बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। और अब हम गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए ये जो हमारे स्प्राउट्स हैं और सब्जियां हैं इन्हें हल्का सा सॉफ्ट होने तक इन्हें पकाएंगे। तो आपको यहाँ पर इसे कवर कर देना है और कवर करके लगभग दो तीन मिनट तक इसे कुक होने देना है। तो इसे कवर कर देते हैं।
और दो तीन मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे। तो यहाँ पर अब दो तीन मिनट हो चुके हैं तो मैं इसे ओपन कर रही हूँ और अब आप देख सकते हैं सब्जियाँ हल्की सी सॉफ्ट हो गई हैं और स्प्राउट्स भी हल्के से कुक हो चुके हैं। तो इस स्टेज पर मैं इसमें ऐड करूँगी पोहा, जो कि मैंने पहले से ही धो के रखा हुआ है। तो ये पोहा डाल देते हैं इसमें। और पोहा डालने के बाद आप इसे बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। ये टेस्टी हेल्दी नाश्ता आप अपने घर ज़रूर बनाइएगा। ये घर में सबको बेहद पसंद आता है क्योंकि खाने में बहुत टेस्टी है और हेल्दी है, तो इसलिए इसे बनाना तो बनता ही है। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स करने के बाद अब आपको क्या करना है, इसे कवर कर देना है लगभग दो मिनट के लिए और गैस का फ्लेम आपको लो कर देना है। लो फ्लेम पर दो मिनट इसे ढककर पकाएँ। और अब यहाँ दो मिनट बाद मैं इसे ओपन कर रही हूँ और देखिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही बढ़िया एकदम खिला खिला स्प्राउट्स पोहा हो चुका है बनकर तैयार। तो यहाँ पर इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेते हैं और बस अब आपको गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और इसमें कुछ खास चीज़ें और ऐड करनी है। तो यहाँ पर मैं इसमें डाल देती हूँ एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। साथ ही इसमें जाएगा थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, जो इसके टेस्ट को और भी बढ़ा देगा। और हम इसमें डालेंगे नींबू का रस। तो यहाँ नींबू का रस डाल देते हैं, इससे ये जो पोहा है और भी टेस्टी हो जाएगा। तो बस सारी चीज़ों को आपको बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और अब इस टेस्टी हेल्दी पोहा को आप गर्मा गर्म सर्व करें। तो है ना बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। पोहा तो आपने अपने घर हज़ारों बार बनाया होगा और स्प्राउट्स भी आपने बहुत तरीके से बनाए होंगे, खाए होंगे, लेकिन इस तरीके का स्प्राउट्स पोहा आपने पहले नहीं बनाया होगा। तो एक बार इस टेस्टी हेल्दी नाश्ता को आप अपने घर ज़रूर ट्राई करें।
अगर आपके बच्चे स्प्राउट्स खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप आसानी से इस तरीके से उन्हें स्प्राउट्स खिला सकते हैं। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़े से जो बारीक सेब होते हैं ना, नमकीन बेसन के सेब, वो भी डाल सकते हैं, उससे भी ये और टेस्टी हो जाएगा। तो अगर आपको टेस्टी हेल्दी स्प्राउट्स पोहा पसंद आया तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।